दोस्तो यार सबसे पहले तो सौरी कल मैं वीडियो नहीं बनाया पाया क्योंकि यार थोड़े परसनल इशूज चल रहे थे और टाइम नहीं मिल पाया वीडियो बनाने का और क्योंकि कल बहुत ज़्यादा लेट हो चुका था तो मैंने सोचा चलो यार पोल डाल देता हूँ लोगों से ही पूछ लेता हूँ कि उनको क्या देखना है फ्लैश के उपर ब्रेकडाउन देखना है गारजनस ओफ दा गलेक्सी के उपर देखना है या फिर दोनों के उपर ऐसा वर्सेस कुछ देखना है और मैं यहाँ पर उम्मीद करके चल रहा था कि भाई ज्यादा तर लोग तो Guardians of the Galaxy ही काएंगे क्योंकि ज्यादा तर जो मेरे audience है वो Marvel fans है और Marvel की वीडियो सी देखना पसंद करते हैं लेकिन भाई जो results आये पोल के वो सोचा नहीं था मैंने कि ऐसे results आएंगे भाई 65% लोगों ने कहा कि हमको Flash के उपर वीडियो देखनी है लेकिन इस वीडियो में मैं Flash के बारे में नहीं बलकि Flash vs Guardians of the Galaxy दोनों के बारे में बात करूँगा लेकिन अगर तुम लोग ये पुछने वाले हो कि भाई फिर पोल क्यों डाला जब Flash उपर वीडियो नहीं बनानी थी तो तो देखो यहाँ पर बात ऐसी है कि ज्यादा तर लोगों ने अगर Flash को चुना है ना तो आधी जंग तो Flash यहीं पर जीत गया क्योंकि भाई यह बहुत ही जादा ऑब्वियस है कि जब भी Marvel और DC के ट्रेलर सेम डे एक ही टाइम पे आएं तो Marvel को जंप मिला है DC को जंप नहीं मिला Flash की मूवी के लिए लोग ज़्यादा एक्साइटेट है Guardians of the Galaxy के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं दिखी आदेखो मैं यह ने कहा रहा कि Guardians of the Galaxy का ट्रेलर खराब था ट्रेलर उसका भी काफी अच्छा था अगर आप इन दोनों मूवीज के ट्रेलर को एक साथ देखोगे तो Flash के ट्रेलर के सामने Guardians of the Galaxy का ट्रेलर बच्चा लग रहा है मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं ऐसा कहूंगा लेकिन भाई इसलिए अगर तुम लोगों ने पोल के अंदर Flash को जीता है तो फिर यहां पे comparison करना तो बनता है ना कि Flash जादा अच्छा था कि Guardians of the Galaxy 3 अगर ट्रेलर को देखकर excitement की बात की जाए तो Flash के ट्रेलर के लिए बहुत जादा excitement बढ़ चुकी है लोगों की जो की पहले नहीं थी Guardians of the Galaxy के लिए भी मामला थोड़ा सा ठंडा है और इसका reason यह है कि Guardians of the Galaxy का यह जो नया ट्रेलर आया है इन्होंने न्यू ट्रेलर लिखके डाला है ओफिशल ट्रेलर लिखकर नहीं डाला जिसका मतब यह है कि आने वाले एक से दिल महने में हमने में बेभी एक और ट्रेलर देखने को मिल जाए लेकिन खेर जैसा भी हो Guardians of the Galaxy का यह जो ट्रेलर आया है यह देखने में ठीक ठाक था लेकिन भाई मिसलीडिंग भी था ट्रेलर में वो सारी चीजे दिखाई जा रही है जिसका कोई भी मतलब नहीं बनता पिचर में देखो मेरे कहने का तातपर यह है कि ट्रेलर में जो भी सीन्स दिखाए गए है वो बहुत जादा value-added सीन्स नहीं थे ऐसे सीन्स नहीं थे जो हम लोगों को पता नहीं गमोरा को दिखाएगे हम लोगों को मालूम है भाई जो पहले टीजर आया था उसको देखके भी हम लोगों को मालूम था कि यहाँ भाई यह 2014 वाली गमोरा है यहाँ पे आ गई है इसके साथ कुछ ऐसा खेल वेल होने वाला है और इसके अलाव हम लोगों को यह भी पता है कि Guardians of the Galaxy Vol.3 जो है वो इस फ्रेंचाइस की आकरी मूवी है और इस मूवी में बहुत सारे डेथ सामें देखने को मिलेंगे जिसमें से Rocket Raccoon तो यार कनफाम है उसकी बैक स्टोरी बहुत जादा रुलाने भी वाली है और इस मूवी में उसकी डेथ भी जरूर होगी 100% लिखके दे रहा हूँ Rocket Raccoon इस पिचर में जरूर मरेगा क्यूंकि भाई अगर आप पिछले टीजर को देखो और इस नए ट्रेलर को देखो तो इन दोनों ही ट्रेलर्स में एक चीज़ कॉमन है Rocket Raccoon की बैक स्टोरी पे बहुत जादा फोकस किया जा रहा है और इसलिए अगर किसी की बैक स्टोरी पे बहुत जादा फोकस कर दिया जाए तो भाई उसका आखरी वक चल रहा है मानलो मेरी बात बागी ओवराल ट्रेलर भी बहुत जादा कलरफुल है देखने में मज़ा आया लेकिन भाई एक गलती हो गई मेरे से Guardians of the Galaxy के ट्रेलर को देखने से पहले मैंने Flash का ट्रेलर देख लिया और जब Flash के ट्रेलर को देखने के बाद इसका ट्रेलर मैंने देखा मैंने यार ठीक है आँ चलता है ठीक है ठीक है तो ऐसा हाल था मेरा तो खर दोस्तों आप आजाते हैं Flash के उपर फ्लैश के लिए excitement क्यों है देखो यार फ्लैश के ट्रेलर को देखने के बाद एक चीज मेरे को समझ में आई कि ये अकेले फ्लैश की मूवी तो नहीं है ये बैटमेन की पिच्चर ज्यादा लग रही है क्योंकि इस पिच्चर में हमें एक नहीं दो दो नहीं शायद तीन शायद तीन बैटमेन हमें देखने को मिल जाए देखो भले ही पिच्चले साल एजरा मिलर ने बहुत सारे कांड किये थे क्या कांड किये थे तुम लोग अच्छे से जानते हो लेकिन किसी तरह सब कुछ ठीक ठाक होकर ये मूवी अब फाइनली रिलीज होने वाली है जो की बार-बार डिले होती जा रही थी अगर किसमत अच्छी होती तो इस पिच्चर को हम लोग पिछले साली देख लेते लेकिन कोई बात नहीं जब जागो तभी सवेरा तो इसलिए अब आई होप की एजरा मिलर आप कुछ खान मत करना बाई चुप चाप से काम कर पिच्चर अच्छी चल गई तो तेरे को आगे भी मौका मिलेगा लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था कि आके लिए फ्लेश की पिच्चर तो लगी नहीं रही क्योंकि इसमें दो-दो बैटमैन है तीसरा बैटमैन भी हो सकता है जिसके बारे मैं आगे बताऊंगा देकि उसके अलावा सूपर गर्ल है दो-दो विलेंस दिख रहे हैं और एक बहुत ही बतलब जस्टिस लिक्टाइट की पिच्चर लग रही है भाई और I'm satisfied I'm satisfied with it क्योंकि देखो ना तो मुझे ना तुमें ना डीसी के डाइहाट फैंस को ऐसी उमीद थी कि भाई बैटमैन देखने को मिल जाएगा और इस तरह का ट्रेलर होगा पिच्चर का किसी ने उमीद ही नहीं कि थी और नहीं किसी के expectations थी इस ट्रेलर को लेकर अपनी पिछली वीडियो में ही मैं आप सबको बता रहा था कि बाई सूपर बोल में DC के दरफ से Flash का ट्रेलर आएगा Marvel के दरफ से यह यह ट्रेलर आ सकता है जिसके उपर मैंने कहा भी था कि Guardians of the Galaxy का ही ट्रेलर आएगा और किसी की उमीद मत करना जैसा कि हुआ भी लेकिन भाई जब तक मैं उस वीडियो को बना रहा था मेरे को Flash से 1% भी उमीद नहीं थी हाँ मुझे ये उमीद ज़रूर थी कि ये मूवी एक गेम चेंजर होगी क्योंकि भाई इस मूवी के बाद से ही DC का यूनिवर्स पूरा बदलने वाला है इसी Flash मूवी की वज़े से आने वाले DC का जो फ्यूचर है वो या तो ब्राइट हो सकता है या फिर फिर से गुमनाम कोड़े में पढ़ सकता है लेकिन यार आई होप सो कि इस बार DC का फ्यूचर ब्राइट हो जाए लेकिन दोस्तो अगर यहाँ पर हम वर्सेस की बात करें एक तरफ Flash को रखे एक तरफ Guardians of the Galaxy को रखे तो भाई ट्रेलर के मामले में तो Flash ने हरा दिया Guardians of the Galaxy को लेकिन हाँ देखने वाली बात तो यह होगी कि स्क्रिप्ट के मामले में Flash मूवी Guardians of the Galaxy को हरा सकती है या फिर नहीं और देखो इन दोनों मूवी के जो भी स्टैट्स होंगे उनको कोई भूल भी नहीं पाएगा क्योंकि दोनों के जो रिलीस डेट्स हैं उनमें बस एक महिने का फर्क है माई मन्त में आ रही है Guardians of the Galaxy और जून मन्त में आने वाली है Flash और उन दोनों के बीच में सरके की पिच्चर जवान तो हाँ भाई आने वाले तीन-चार महिने हम मूवी लेवर्स के लिए काफी अच्छी होने वाली है बाकि यार आप लोग मेरे को कॉमेंट्स में ज़रूर बाताना कि आप लोग कौनसी मूवी के लिए जाधा एक्साइटेड हो फ्लैश या गाजन्स ऑफ दा गलक्सी वॉल्यूम 3 कॉमेंट्स में ज़रूर बताओ और रुको रुको कहां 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 जान इस पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो यार अभी तो चलो अब मिलते अगली वीडियो में गुडबाई टेक कैर